तो अब मिलते हैं हम लोग moto vlogging setup पे। Hey guys what's up and welcome back to R rider. भाई सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा खास होने वाला है और बहुत ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो है। अगर आप moto vlogging करते हो या फिर करना चाहते हो
I, I, I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got.
तो बेसिकली मैंने ऑनलाइन से एक चीज़ ऑर्डर किया था और वो चीज़ जो है बहुत ही छोटा सा है, लेकिन उसका जो प्राइस है वो उस साइज़ के हिसाब से बहुत ही ज़्यादा है। तो सबसे पहले मैं आपको वो चीज़ दिखा देता हूँ। तो ये रहा हमारा हेलमेट और ये है हमारा वो चीज़ जो कि Flipkart का पैकेजिंग आप देख सकते हो, Flipkart से मैंने मंगवाया था। और अगर आप चाहते हो तो इसको Amazon से भी बाई कर सकते हो, जहां से भी आपका मन हो, दोनों जगह ये अवेलेबल है। तो सबसे पहले हम लोग इसको अनबॉक्स करते हैं और दिखाते हैं कि इसके अंदर आखिर हम लोग को क्या-क्या मिलता है। और भाई इस वीडियो में मैं पूरा कोशिश करूंगा कि ज़्यादा बकवास नहीं करने का, क्योंकि मुझे कुछ लोगों ने कमेंट किया था कि भाई आप बकवास बहुत करते हो, काम की बातें बहुत ही कम करते हो। तो भाई क्या करें, निकल जाता है अंदर से। हाँ, तो सबसे पहले हम लोग इसको अनबॉक्स कर लेते हैं। कैमरामैन जरा पास में आ जाइए और जरा अच्छे से दिखाइए पब्लिक को। भाई मैंने पहले इसको अनबॉक्स कर लिया था इज्जत से, कुछ काटने उटने वाला नहीं है ना, तो ऐसे ही फाड़ना पड़ रहा है। देखो ये वाला चीज़ मैंने नहीं मंगवाया था भाई, ये जब मैंने पहले अनबॉक्स किया था उसी वक्त मैंने इसको अंदर डाल दिया था। इस वीडियो में इसका बहुत ही बड़ा रोल होने वाला है, तो इसको हम लोग रखते हैं साइड में। और मेन चीज़ जो हमारा रहा वो रहा ये। सबसे पहले इसको अनबॉक्स करते हैं और यहाँ पे कुछ स्टिकर सटा हुआ है और पहले मैं इसको खोलता हूँ। तो भाई मेन चीज़ जो मैंने ऑर्डर किया था, जो मुझे बहुत ही काम आने वाला है आने वाली बेहतरीन वीडियोस में। तो सबसे पहले आप लोग इसका नाम पढ़ो कि क्या लिखा हुआ है। ये भाई ब्लू आर्मर, ब्लू आर्मर एक कंपनी है जो कि माउंट वगैरह ये सब चीज़ बनाती है। तो ये है ब्लू आर्मर का माउंट। भाई दिखने में बहुत ही छोटा है, लेकिन उस हिसाब से इसका दाम बहुत ही ज़्यादा है भाई। और मुझे ये बिल्कुल नहीं लेना था, लेकिन एक रीज़न है जिस वजह से मैंने ये लिया है और वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो सबसे पहले इसको अब फाड़ लेते हैं, मतलब इज्जत से खोल लेते हैं। अरे वाह, नहीं है, है खुल जाएगा अच्छा से, बहुत ही अच्छा से खुला है। तो सबसे पहले एक कार्ड है जो कि लिखा हुआ है फन फैक्ट्स अबाउट your, बहुत सारा चीज़, एक्शन कैम कंपैटिबल। ये एक्शन कैमरा के लिए ही है, लेकिन मैं इसको यूज़ करूँगा अपने मोबाइल फ़ोन में। तो अब इसको निकालते हैं। ये है भाई ब्लू आर्मर का चिन माउंट। मैंने पहले से भी एक चिन माउंट रखा हुआ है जो मैं आपको पहले दिखा देता हूँ। तो मैंने जो पहले से चिन माउंट रखा हुआ था वो है भाई कुछ इस टाइप का, यानी कि ये स्ट्रैप वाला है, ठीक है। लेकिन इसमें बहुत ही ज़्यादा मुझे प्रॉब्लम आता था जो कि मैं बता रहा हूँ।
मैंने अपने हेलमेट में इसको कुछ इस प्रकार से लगाया हुआ था, कुछ ऐसे था यहाँ पे, लेकिन इसमें मुझे बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम आ रहा था। प्रॉब्लम क्या आ रहा था कि मैंने इसको ऊपर से ऐसे करके टाइट किया हुआ था, यहाँ पे एक स्ट्रैप है बेल टाइप का, तो बेल टाइप में फंसाए हुए थे हम लोग। लेकिन जब भी ये वाइज़र बंद होता था भाई, जब भी ये वाइज़र ऐसे बंद होता था, यहाँ पे हल्का सा गैप रह ही जाता था, यानी कि पूरा का पूरा फिक्स नहीं हो पाता था, जिस कारण से जो भी हवा का आवाज़ है, जो भी नॉइज़ है, वो अंदर आता था और साउंड क्वालिटी एकदम गंदा हो जाता था। और दूसरा चीज़ ये है कि नीचे जो आप ये देख रहे हो, इसको क्या बोलते हैं पता नहीं, यहाँ पे दबने के बाद ये वाला बहुत ही ज़्यादा अंदर चला गया था। तो ये प्रॉब्लम मुझे बहुत ही ज़्यादा आ रहा था इसमें, जिस कारण से मुझे ये वाला कहाँ गया भाई, हाँ, तो जिस कारण से मुझे ये वाला पार्ट लगवाना मंगवाना पड़ा। तो मेरे भाइयों, इस वीडियो में मैं इसका अनबॉक्स ही नहीं करूंगा, इसको यहाँ पे इंस्टॉल करके भी दिखाऊंगा आपको कि ये कैसे इंस्टॉल होता है भाई। तो इसको हम लोग कुछ इस प्रकार से इंस्टॉल करने वाले हैं यहाँ पे, और इंस्टॉल करने के दौरान एक बहुत ही बेहतरीन टेक्निक है जो कि मैं आपको बताऊंगा। तो अब इसको हम लोग इंस्टॉल करते हैं और मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि कैसे इंस्टॉल किया जाता है भाई। तो आइए यहाँ पे थोड़ा सा बैठ जाते हैं अच्छा से। पिछवाड़ा में लगता ना ना दोस्त, नहीं ना लगेगा?
नहीं नहीं कल बन परसों बनाए परसों।
आओ बैठो तुम भी। परसों बना है लेकिन अभी वो कच्चा जैसा है, अपना हाथ में कला लग गया, पिछवाड़ा में भी लग जाएगा बउआ, लगता हूँ ना तो देख लिए।
नहीं।
हाँ तो कैमरामैन ज़रा सा बगल में आ जाइए। अब इसको हम लोग लगाते हैं यहाँ पे, और बहुत ही अच्छे से लगाना होगा। हाँ नरसंडा, हाँ सीधे चल जाइए,
तो ठंडा है नहीं जाइए ऐसे नहीं
ऊपरों से चल जाती है।
रास्ता खुल गया है।
हाँ खुल गया, नीचे से
नहीं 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 है। नीचे से है चल जा सकता है।
नीचे चल जाइए। और कोई है पूछने वाले भाई साहब? बड़ा डिस्टर्ब करता है लोग। तो सबसे पहले आप लोग ये चीज़ देख लो एक बार कि इसके पीछे भाई लगा हुआ है एक डबल टेप, बहुत ही बेहतरीन बेहतरीन, और बड़े यूट्यूबर्स इसके बारे में बताया है कि ये बहुत ही ज़्यादा अच्छा होता है, सेफ होता है, जल्दी गिरता नहीं है, ठीक है। तो सबसे पहले क्या करना है कि इस वाले पार्ट को जहाँ पे ये माउंट लगेगा इसको क्लीन कर लेना अच्छे से। तो मैं क्लीन कर लेता हूँ, मेरे पास कोई भी कपड़ा वगैरह नहीं है, लेकिन फिर भी क्लीन कर लेते हैं हम लोग। कैसे क्लीन करें? ऐसे, क्योंकि यहाँ पे अगर थोड़ा सा भी डस्ट रहेगा ना तो अच्छे से चिपकेगा नहीं और फिर ये बाद में उखड़ भी सकता है। तो इसके साथ मैंने ये डबल टेप लाया था, जो कि आप सोच भी रहे होंगे कि ये किस काम आएगा। तो भाई सबसे पहले आप ये देखो, इसमें जो डबल टेप लगा हुआ है वो बस यहाँ पे ही लगा हुआ है ऊपर में, लेकिन नीचे वाला पार्ट पूरा खाली है। तो हम लोग क्या करेंगे कि इस डबल टेप को उखाड़ के यहाँ पे साटेंगे, क्योंकि ये जब हमारे हेलमेट में चिपके तो अच्छे से चिपके और ऐसे चिपके कि फिर ना निकले। तो सबसे पहले हम लोग इसको काट के यहाँ पे चिपका देते हैं।
दांत से काटिए।
रोजा है भाई, दांत से नहीं काट सकते हैं।
हाँ हो जाए हमको हो जाए।
तुम भी रोजा है तो बोला दांत से काटने के लिए, ए बुआ हमारा रोजा तुड़वाएगा तुम। तो ये वाला डबल टेप जो है कोई बेहतरीन क्वालिटी का तो नहीं है, मुझे एक जगह ये मिल गया था तो मैंने उठाकर वहाँ से ये वाला ले आया है।
तो यहाँ पे मैंने डबल टेप नीचे भी इसको चिपका दिया है। और ये वाला पार्ट आप लोग जो देख रहे हो, यहाँ पे जहाँ से हवा अंदर जाता है, इसको हम लोगों को भाई पैक कर देना है। इसका एंगल हम लोग मिला लेते हैं कि आखिर हम लोग को कहाँ पे लगाना है। तो यहाँ पे इसको लगाने से पहले मैं आपको एक ट्रिक बताना चाहूँगा कि जब भी हम moto vlogging करते हैं तो हमारा फेस हल्का सा लेफ्ट साइड में रहता है, यानी कि ऐसे नहीं रहता है, थोड़ा सा ऐसे रहता है। तो हम लोग ये जो माउंट लगाएंगे थोड़ा सा ऐसे लगाएंगे, थोड़ा सा राइट साइड में लगाएंगे, यानी कि हम लोग का जो फेस है वो हल्का सा इधर मुड़ा रहता है बाएं साइड में, तो हम लोग इसको हल्का सा राइट साइड में लगाएंगे ताकि जब हम लोग का वीडियो बने वो एकदम सीधा बने। सबसे पहले मैं ये वाला पार्ट उखाड़ देता हूँ, नीचे वाला जो कि मैंने अभी चिपकाया है, और अब उखाड़ते हैं ये वाला पार्ट। तो अब उखड़ा भाई, ये बहुत ही ज़्यादा स्टिकी है, लेकिन पता नहीं ये मेरे मोबाइल को सेफ रख पाएगा या नहीं। अगर मोबाइल मेरा गिर के टूटा ना तो इसका हम बहुत ही गंदा रिव्यू देंगे। तो ये उखड़ चुका है और ये भी हो चुका है साफ़, और डायरेक्ट हम लोग इसको यहाँ पे फिट करेंगे। थोड़ा सा हम लोग को नीचे ही रखना है, ज़्यादा ऊपर नहीं रखना है। चिपक गया है और इसको थोड़ा सा थोड़ा देर तक हम लोग दबा के रखेंगे ऐसे ही। साइड साइड से चिपक गया है, लेकिन बीच का ये वाला पार्ट नहीं चिपका है, यहाँ पे हल्का सा गैप है ही। जितना मैंने इसका रिव्यू देखा है, जिन जिन लोगों ने ये लगाया है बहुत ही अच्छा रिव्यू दिया है उन लोगों ने कि बहुत ही ज़्यादा अच्छा है, गिरता नहीं है। और लेकिन जिसने भी ये यूज़ किया ना भाई, सब गोप्रो लगाए हैं, कोई भी मतलब ये मोबाइल लगा के नहीं बनाया है। लेकिन मेरे पास तो गोप्रो है नहीं, ना ही गोप्रो खरीदने का पैसा, तो हम लोग मोबाइल ही लगा के बनाएंगे, मोबाइल ही माउंट करेंगे इस पर। और अगर गिर गया तो बहुत ही बड़ा नुकसान हो जाएगा हम लोग का। बहुत ही मेहनत के बाद हमारा ये चिन माउंट लग चुका है और लगने के बाद कुछ इस प्रकार का लुक आ रहा है भाई। आप देख सकते हो कि ये पूरा बीच में नहीं है, मैंने इसको जानबूझकर थोड़ा सा राइट साइड में ये शिफ्ट किया है। और अब हम लोग इंस्टॉल करते हैं इसमें माइक। भाई ये माइक बहुत ही ज़्यादा बेहतरीन है भाई, इससे पहले मैं यही माइक यूज़ करता था और आपने अगर देखा होगा कि कैसा क्वालिटी है तो आप लोग जानते होंगे कि कौन सा मैंने माइक यूज़ किया है और कौन सा मैं यूज़ करता था। भाई ये है सैमसंग का एक ईयरफोन, जो कि भाई ओरिजिनल ईयरफोन है और इसका आवाज़ इतना बढ़िया आता है ना भाई कि बढ़िया बढ़िया माइक फेल है इसके सामने। और कैसे इंस्टॉल होगा नहीं होगा मैं आपको बताता हूँ और इस हेलमेट में इसको सेट करके मैं दिखाता हूँ। तो भाई आपको अगर हेलमेट में माइक सेटअप करना है तो सबसे पहले आपके पास एक ऐसा हेलमेट होना चाहिए जिसका अंदर का जो ये पैड होता है वो पूरा रिमूव हो सके। तो हमारा ऐसा हेलमेट है मेरे पास, वेगा का बोल्ट बनी, और इसका मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक हमेशा दे देता हूँ, तो आप अगर लेना चाहो तो वहाँ से जाकर ले सकते हो। तो सबसे पहले हम लोग ये जो आप पैड देख रहे हो इसको हम लोग कुछ इस प्रकार से पूरा नहीं आधा निकाल देंगे। हाँ, तो सबसे पहले हम लोग इसका जो पैड है बहुत गंदा है रे अंदर में, तो इसको हम लोग रिमूव कर लेते हैं। यहाँ पे मोड़ देंगे, यहाँ पे मोड़ देंगे, बस थोड़ा सा टेप का ज़रूरत पड़ेगा। और इसीलिए मैंने ये वाला टेप लाया था एक जगह से, चुरा के नहीं उठा के। इसमें जो है ना यार सिंपल वाला टेप लगना था, लेकिन ये है हमारे पास डबल टेप।
तो मजबूरी में सब काम आता है, आज ये काम आएगा। सबसे पहले हमारे पास रहा ये वाला ईयरफोन, जिसको हम लोग कैसे डालेंगे भाई, इसमें थोड़ा सा आपको ट्रिक लगाना पड़ेगा, ट्रिक लगाना पड़ेगा, ट्रिक लगाना पड़ेगा, थोड़ा सा आपको ट्रिक इसमें लगाना पड़ेगा। तो सबसे पहले हम लोग को इतना पार्ट निकाल के कुछ इस प्रकार से ऐसे फोल्ड करना है, और ये फोल्ड करने के बाद डबल टेप लेके आप जहाँ पे चाहो वहाँ पे इसको लगा सकते हो, जहाँ से दिखे ना, यहाँ पे ही ऐसे लगाकर साट देते हैं। अगर आप लगाना चाहते हो माइक कुछ इस प्रकार से तो आप लगा सकते हो, थोड़ा सा परेशानी झेलना पड़ेगा, लेकिन अच्छे दिनों के लिए इतना करना पड़ता है। तो फाइनली बहुत ही ज़्यादा मेहनत के बाद हमारा माइक यहाँ पे सेट हो चुका है भाई। और ये जो दो पार्ट आप देख रहे हो इसका कोई ऐसा यूज़ तो नहीं है, लेकिन इसको कहाँ रखे नहीं पता चल रहा था, तो यहाँ पे हम लोगों ने ऐसे लगा दिया है। और पहले भी मैंने कुछ इस प्रकार से ही इंस्टॉल किया था, और थोड़ा सा पार्ट यहाँ पे हमने निकाल लिया है ताकि यहाँ पे ये ऐसे लग सके। तो अब बारी है भाई इसका, अब इसको हम लोग इंस्टॉल करते हैं यहाँ पे। हाँ फिट आ गया एकदम बढ़िया है। अब मोबाइल को माउंट करके देखते हैं कि अच्छे से माउंट हो पाता है या नहीं हो पाता है, और वीडियो का क्वालिटी कैसा आता है वो मैं आपको आगे बताता हूँ। तो अब मिलते हैं हम लोग moto vlogging setup पे। सो गाइस फाइनली लग चुका है हमारा helmet mount, sorry chin mount, BluArmor का जो मैंने लिया था। बहुत ही मेहनत लगा लगाने में, और पता नहीं कैसा सीन आ रहा है नहीं आ रहा है, लेकिन ये फिक्स कर दिया है मैंने पूरी अच्छी तरीके से। और अब बाइक को चला के देखते हैं कि कैसा व्यू आता है, सीधा आता है या नहीं आता है, और साउंड क्वालिटी कैसा आता है नहीं आता है। ठीक है, सब चीज़ ले लिया ना चिट्टू? तो अब मैं करता हूँ शीशा डाउन, पता नहीं माइक से शूट भी हो रहा है या नहीं हो रहा है। तो थोड़ा सा अब हेलमेट जो है ना भारी भी लग रहा है, मोबाइल जो है ना थोड़ा सा भारी भी है, हेलमेट भी है और चिन माउंट भी है, तो वो सब लगाने के बाद थोड़ा सा भारी टाइप का लग रहा है सर। थोड़ा सा मैं शीशा उठा लेता हूँ, आगे जाके शीशा फिर लगा लेंगे। अब हमको ऐसा प्रतीत हो रहा है कि अब गोप्रो या फिर कोई भी एक एक्शन कैमरा ले लेना चाहिए, क्योंकि अब मज़ा नहीं आ रहा है मोबाइल से शूट करने में। लेकिन फिर भी आप लोग क्वालिटी देखो और बताना कि कैसा क्वालिटी आ रहा है नहीं आ रहा है, हम भी तो घर ही जाके देखेंगे। ठीक है, तो अब चलाते हैं थोड़ा सा बाइक को, और जो आप सीन देख रहे हो बस यही है, और ऐसा ही क्वालिटी आएगा। और मैं वाइज़र को डाउन करता हूँ, और भाई मैंने अपना वाइज़र डाउन कर चुका है, और अब हमको लग रहा है कि ज़्यादा नॉइज़ नहीं आ रहा होगा। और उस वाले चिन माउंट का सबसे बेकार चीज़ क्या था कि स्ट्रैप के कारण ये जो वाइज़र है वो पूरा बंद नहीं होता था, उसके कारण से हवा अंदर आता था और नॉइज़ बहुत ही ज़्यादा आता था भाई। लेकिन अभी हमको लग रहा है कि काफ़ी हद तक नॉइज़ सॉल्व हो गया होगा। और आवाज़ कैसा आ रहा है नहीं आ रहा है मुझे तो नहीं पता, आप लोग कमेंट में ज़रूर बताना। थोड़ा सा स्पीड भी करके दिखा देते हैं। और अभी हवा बहुत ही ज़्यादा चल रहा है और पता नहीं हवा अंदर जा रहा है या नहीं जा रहा है। मैंने पूरा बंद कर चुका है हर चीज़ जहाँ से भी हवा अंदर जाता है। अभी मैं पचास पचपन के स्पीड में चल रहा हूँ। आगे धूला उड़ा दिया रे, कोई बात नहीं चलो।
बहुत ही धूल है भाई, बहुत ही ज़्यादा डस्ट है। और आप लोग बताओ यार कि कैसा क्वालिटी आ रहा है वॉइस का और वीडियो का। और ये ब्लू आर्मर का चिन माउंट अगर आपको लेना है तो आप लोग डिस्क्रिप्शन में जाके ले सकते हो, वहाँ पे मैंने लिंक डाल दिया है। तो बस इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसे ही या फिर इससे बेहतर वीडियोस देखने के लिए। हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ride hard and ride safe, bye bye.
Video बनाने के चक्कर में तो देखे ही नहीं कि पाँच छियालीस हो चुका है और अब थोड़ी देर में अजान होगी तो हम लोग को रोज़ा भी खोलना है, यानी कि इफ्तारी करना है। तो चलते हैं हम लोग जल्दी से घर पे। तब तक आप लोग चैनल को लाइक ज़रूर कर देना, सॉरी चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक।